So today we are going to talk about four ways to start recruiting in April. या आज हम बात करने वाले हैं कि ऐसे कौन से चार बेहतरीन तरीके हैं जिससे आप इस April से काफी अच्छा Recruitment शुरू कर सकते हो। तो वो चार पॉइंट्स कौन से हैं, आइए देखते हैं इस वीडियो में। हाय, मेरा नाम है रवि और अगर आप पहली बार आए हो इस चैनल पे तो आपको बता दूं कि Agents Recruitment .com में हम ऐसी ही कई सारी Mass Recruitment Activities के बारे में बात करते हैं जिससे ज्यादा और बेहतर एजेंट्स रिक्रूट हो। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि एजेंट्स को रिक्रूट करने के ऐसे कई सारे यूनिक और प्रोडक्टिव तरीकों के बारे में हम बात करते हैं इस चैनल पे। तो जैसा कि हम सभी को पता है कि April शुरू हो गया है, नया साल शुरू हो गया है, नया फाइनेंशियल ईयर शुरू हो गया है और हर किसी को ये लगता है कि इस साल हम क्या ऐसा नया करें जिससे हमारा Recruitment जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन हो जाए। देखिए, आज इस वीडियो में मैं ऐसी कुछ चार टिप्स आपके साथ शेयर करने वाला हूं जिसकी मदद से ऑब्वियसली you know आपका जो Recruitment स्ट्रैटेजी है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। April महीने से ही आप काफ़ी अच्छा Recruitment करना शुरू कर दोगे। और let me tell you, ये जो April महीना है ना, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर आपने April से ही अच्छा Recruitment का पेस शुरू कर दिया ना, तो आपका यही जो पेस है वो आपको मई में काम आएगा, जून में काम आएगा, जुलाई में काम आएगा और इसी तरह से आपका Recruitment जो है वो काफ़ी अच्छी तरह से हर महीने मंथ ऑन मंथ होता जाएगा। तो वो जो चार पॉइंट्स के बारे में हम डिस्कस करने वाले थे उसमें सबसे पहला पॉइंट है कि thank your agents for your achievements. जी हाँ, आपका नया साल शुरू करने से पहले आपके टीम में जितने भी एजेंट्स हैं, फिर वो एक्टिव हो इनएक्टिव हो, जितने भी एजेंट्स आपकी टीम में हैं, उन सबको आपको thank करना चाहिए। और ये thank करने के लिए एक्चुअली ज़रूरी नहीं है कि आपका टारगेट जो है पिछले साल का वो कंप्लीट हुआ हो। अगर नहीं भी हुआ है ना, फिर भी आपको जितने भी एजेंट्स हैं उनको कॉल करना चाहिए, उनको मिलना चाहिए। अगर मिल नहीं सकते कोरोना की वजह से तो एटलीस्ट वीडियो कॉल करना चाहिए उनको, और उन सबको एक एक करके आपको thank करना चाहिए। उनको ये बोलना चाहिए कि पिछले साल हमने जो भी नई चीज़ें ट्राई की, पिछले साल जो भी छोटे मोटे अचीवमेंट्स हमने हासिल किए हैं, वो सारे अचीवमेंट्स आप ही के सपोर्ट की वजह से हमने हासिल किए हैं। तो इंडिविजुअल लेवल पे, मतलब अगर आप मैनेजर हो तो आप एक एक करके इन सारे एजेंट्स को you know call कर सकते हो, वीडियो कॉल कर सकते हो, पर्सनली मिल सकते हो और उनको thank कर सकते हो। और ये करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नए शुरुआत जो होती है, नए साल की जब शुरुआत होती है, तब ये जो पॉजिटिव फीलिंग होती है ना, जब हम किसी को thank करते हैं और वो भी ऑब्लाइज्ड फील करता है, ये जो पॉजिटिव फीलिंग होती है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है, बहुत ज़्यादा असरकारक होती है हमारा नया साल शुरू करने के लिए। और अगर आप मान लीजिए ब्रांच मैनेजर हो या फिर रीजनल मैनेजर हो, क्योंकि हमारे चैनल के साथ कई सारे ब्रांच मैनेजर्स और रीजनल मैनेजर्स भी जुड़े हुए हैं, तो आपके अगर पास you know एक पूरा ब्रांच है, आपके, आपके स्कोप में एक पूरा ब्रांच है, जहां पर कई सारे एजेंट्स हैं, मतलब you know 500, 800, 1000, 1500, 2000 जैसे एजेंट्स हैं आपके पास, तो ऐसी सिचुएशन में आप क्या करोगे? आप हर एक बंदे को एक एक जाके मिल तो नहीं सकते, राइट? तो ऐसी सिचुएशन में आपको सबको ऑफिस पे बुलाना चाहिए सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखते हुए। मान लीजिए आपने 10-10 की बैच करके सारे एजेंट्स को आप बुला रहे हो, स्पेशली उनको thank करने के लिए, या फिर कई ऑफिसेस में, कई ब्रांचेस में मैंने ये भी कल्चर देखा हुआ है कि जैसे ही नए साल की शुरुआत होती है ना April में, तब अपने ऑफिस पे एक छोटी सी पूजा या हवन का भी आयोजन करते हैं वो। और इस पूजा या हवन के लिए वो अपने जितने भी, अ, you know top agents है या फिर जो भी एजेंट्स को उनको बुलाना चाहिए, जिनको you know social distancing का ख्याल रखते हुए वो सोचते हैं कि इस पूजा में हमें एटलीस्ट 20 लोगों को बुलाना चाहिए, 20 एजेंट्स को हमें बुलाना चाहिए, तो वैसे करके इन 20 एजेंट्स को वो लोग बुलाते हैं और इन एटलीस्ट 20 एजेंट्स के साथ वो डायरेक्ट कनेक्ट बना पाते हैं। लेकिन अगर जैसे मैंने कहा कि आप ब्रांच मैनेजर हो, रीजनल मैनेजर हो, I would strongly suggest you कि आप you know, अ, अपने जितने भी एजेंट्स हैं 1000 2000, उन लोगों को बैचेस में बुलाइए अपने ऑफिस में और उनको thank कीजिए। और अगर आपने ऐसा कुछ पूजा या हवन का आयोजन रखा हुआ है तो उनको प्रसाद लेने के लिए बुलाइए, उसके लिए तो वो ज़रूर आएंगे, right. So thanking your agent is very important और ये अगर आप करते हो तो आपकी, आपके नए साल का शुरुआत जो है वो काफ़ी बेहतरीन हो जाएगा। और हाँ, एक बात करना मत भूलिएगा, ये जो इवेंट्स है, you know, ये जो आप गैदरिंग कर रहे हो या फिर वेबिनार करते हो अगर आप, तो इसको वीडियो रिकॉर्ड करना मत भूलिएगा। अगर समझो you know लोगों को पर्सनली बुला रहे हो प्रसाद लेने के लिए 10-10 लोगों की बैच में, तो इन बैचेस को या फिर इन इवेंट्स को जो भी आप एड्रेस करते हो उनके साथ, जो भी उनके साथ चर्चा होती है आपकी, इसको आप वीडियो रिकॉर्ड ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये आपको आपके सोशल मीडिया पे पोस्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा काम आएगा। और बिलीव मी, जब ऐसा कंटेंट आप पोस्ट करोगे ना, बहुत ही स्ट्रांग पॉजिटिव फीलिंग आप स्प्रेड करोगे सोशल मीडिया पे भी। और यही इसी टाइप का कंटेंट हमें बहुत ज़्यादा काम आता है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचने के लिए। सो पॉइंट नंबर 1, सबसे पहले एजेंट्स को पूजा या हवन के लिए या फिर you know thanks giving के लिए आपको ऑफिस पे बुलाना है या वेबिनार पे कनेक्ट करना है। और अगर ऑफिस पे ज़्यादा लोगों को नहीं बुला सकते तो बैचेस में बुला के उनको एड्रेस करना है, उनको thank करना है। उसके बाद हम बात करते हैं पॉइंट नंबर 2 के बारे में, और वो है don't start your year with a guilt feeling. जी हाँ, मैंने ऐसे कई सारे मैनेजर्स को देखा हुआ है कि अपने नए साल की शुरुआत एक गिल्ट फीलिंग से शुरू करते हैं कि पिछले साल का जो टारगेट है वो हमने अचीव नहीं किया, और इसी का जो गिल्ट फीलिंग है ना वो बहुत ज़्यादा April में दिखाई देता है उनके चेहरे पे, उनके काम करने के तरीके पे। और जितना बढ़िया पेस या जितनी अच्छी स्पीड उन्होंने मार्च में डेवलप की होती है ना, वो सारी स्पीड जो होती है वो कम हो जाती है। जितनी ज़्यादा एनर्जी से वो काम करते थे मार्च में, वो सारी एनर्जी कहीं ना कहीं लॉस्ट हो जाती है। इसलिए ये गिल्ट फीलिंग मत रखिए अपने आप में, क्योंकि April फर्स्ट तारीख से, April की पहली तारीख से इंडिया में जितने भी टॉप परफॉर्मिंग एजेंट्स हैं, इंडिया में जितने भी टॉप परफॉर्मिंग मैनेजर्स हैं ना, उन सब का स्कोर बोर्ड जो है वो ज़ीरो हो जाता है, राइट? तो April फर्स्ट को हम सारे जितने भी इंश्योरेंस इंडस्ट्री में लोग काम कर रहे हैं ना, हम सारे लोग एक ही लेवल पे आ जाते हैं, हम सारे लोग ज़ीरो हो जाते हैं। तो अब आपके पास चांस है कि इस April महीने से हमें किस तरह से काम करना है जिससे मेरा स्कोर बोर्ड जल्दी से जल्दी आगे बढ़े in terms of recruitment, in terms of business. तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए ये सोचना चाहिए। उस पिछले साल का गिल्ट फीलिंग लेके अगर आप आगे बढ़ोगे ना तो अच्छी तरह से काम नहीं होगा। उसके बाद हमारा तीसरा पॉइंट है मेंटेन द स्पीड, या फिर जो भी मार्च में आपने स्पीड मेंटेन रखी हुई थी, जितनी स्पीड से जितनी एनर्जी से आप काम कर रहे थे अपने बिजनेस को चेस करने के लिए, वही स्पीड वही एनर्जी आपको बरकरार रखनी है April में भी, और वो भी Recruitment के लिए। क्योंकि ये मैंने कई बार देखा हुआ है कि जैसे ही मार्च का महीना खत्म हो जाता है ऑटोमेटिकली काम करना you know बहुत स्लो हो जाते हैं लोग, बहुत ही ढीली बॉडी लैंग्वेज हो जाती है उनकी, ऐसा लगने लग जाता है कि वेकेशन पे चले गए हैं, अपने you know मार्च का पसीना पहुंच रहे होते हैं कई सारे लोग। लेकिन ये सही टाइम नहीं है रिलैक्स होने का। अब April में अगर आप वही स्पीड को मेंटेन रखोगे, क्योंकि एक अपनी बॉडी को अपने you know काम करने के तरीके को एक आदत पड़ चुकी है उस पेस में काम करने की, उस स्पीड में काम करने की, तो इसको ढीला मत कीजिए, इसको स्लो डाउन मत कीजिए, इसी स्पीड को आप आगे जारी रखिए। सो इस ये जो स्पीड है, ये जो एनर्जी है, आपको April में जून में काम आएगी अच्छे से अच्छे एजेंट्स को, ज्यादा से ज्यादा एजेंट्स को अपनी टीम में रिक्रूट करने के लिए। और उसके बाद हमारा चौथा पॉइंट है plan your online and offline promotion. जी हाँ, इस नए साल में हमें कितना टाइम ऑफलाइन प्रमोशन में देना है, मतलब हमें हमारी टीम में एजेंट्स को रिक्रूट करने के लिए हम जो भी एक्टिविटीज करते हैं उसके लिए हमें कितना टाइम देना है, और हमारे ऑनलाइन प्रमोशंस के लिए हमें कितना टाइम देना है। इन सारी एक्टिविटीज का हमें प्रॉपरली प्लानिंग करना पड़ेगा। और लेट मी टेल यू, कई लोगों को ऐसा लगता है, या फिर जितने भी लोग ऑनलाइन प्रमोशंस करते हैं ना, उनको ये लगता है कि ऑनलाइन प्रमोशन एक अलग चीज होती है और ऑफलाइन प्रमोशन एक कंप्लीटली अलग चीज होती है। लेकिन ऐसा नहीं होता है। अगर आपको इफेक्टिवली ऑफलाइन और ऑनलाइन प्रमोशन करना है, ऑफलाइन का मतलब हम you know practically personally हम जो ऑन फील्ड एक्टिविटीज करते हैं वो, और ऑनलाइन प्रमोशन मतलब जो हम सोशल मीडिया मार्केटिंग पे जो भी पोस्ट करते हैं, Digital Marketing करते हैं, जो भी you know computer पे बैठ के, इंटरनेट पे बैठ के जो भी प्रमोशन करते हैं उसको ऑनलाइन बोलते हैं, राइट।
सो, कितना टाइम आपको ऑनलाइन में देना है, कितना टाइम ऑफलाइन में देना है, ये प्रॉपरली हमें प्लानिंग करना चाहिए। और जो भी आपका ऑफलाइन एक्टिविटी चलते हैं ना, मतलब मान लीजिए आपने एक अपने ऑफिस में एक्टिविटी अरेंज की है, इवेंट अरेंज किया है या फिर सेमिनार अरेंज किया हुआ है, तो उस एक्टिविटी के लिए हम लोग क्या करते हैं, ज़्यादातर हम टेलीकॉलिंग करते हैं, एसएमएस ब्लास्ट करते हैं, जितने भी लोगों को हम मिलते हैं उनको इन्विटेशंस देते हैं, है ना। तो यही जो आपने ऑफलाइन इवेंट ऑर्गेनाइज किया हुआ है ना, इसी इवेंट को आपको मेन इवेंट रखना है और ऑनलाइन प्रमोशंस का भी बैकिंग देना है, उसको सपोर्ट देना है। मतलब क्या करना है, आपने मान लीजिए अगले हफ्ते एक एक्टिविटी अरेंज की है, एक इवेंट अरेंज किया है और ऑफलाइन प्रमोशन से आप लोगों के कंफर्मेशंस ले रहे हो, मतलब टेलीकॉलिंग करके अपने जितना भी डेटाबेस है उस पर टेलीकॉलिंग कर रहे हो और लोगों को इनवाइट कर रहे हो, उनके कंफर्मेशंस ले रहे हो, राइट। उसी के साथ साथ आपको एक Facebook इवेंट भी करना चाहिए। Facebook इवेंट जैसे हम यू नो लॉन्च करते हैं या फिर Facebook इवेंट के माध्यम से लोगों को इन्वाइट करते हैं, तो वो भी हमें पोस्ट करना चाहिए, Facebook इवेंट क्रिएट करना चाहिए। उसके साथ साथ अगर आपको एक एड रन करनी है Facebook पे तो वो भी आप कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे एड रन कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे कई सारे अलग अलग पोस्ट आप डाल सकते हो इस इवेंट को लेके। अगर आपका काफ़ी बेहतरीन यूट्यूब चैनल है तो यूट्यूब पे आप एक वीडियो अपलोड कर सकते हो जिसमें आप लोगों को इन्वाइट कर रहे हो। तो ये जो सारी आपकी ऑनलाइन स्ट्रैटेजीज है ना, ये ऑनलाइन स्ट्रैटेजीज एक सपोर्ट की तरह पे आपको यूज करनी है आपकी ऑफलाइन मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज के लिए। और अगर इस तरह से आप अपनी स्ट्रैटेजी बनाओगे, इस तरह से कॉम्बिनेशन की स्ट्रैटेजी बनाओगे ना आप, तो बिलीव मी इतना तगड़ा रिस्पॉन्स मिलेगा आपको, इतने ज़्यादा एजेंट्स आप रिक्रूट कर पाओगे इस कॉम्बिनेशन स्ट्रैटेजी की वजह से कि आप सोच भी नहीं पाओगे कि इतनी प्रोडक्टिव भी हो सकती है हमारी स्ट्रैटेजीज। रिसेंटली मैंने यूट्यूब पे एक पोल का पोस्ट डाला हुआ था, मतलब एक वोटिंग पोस्ट डाला हुआ था, और उसमें मैंने एक सवाल पूछा था कि इस नए साल में आपकी recruitment स्ट्रैटेजी कैसी होनी चाहिए, और उसके ऑप्शंस में मैंने लिखा हुआ था 100% ऑफलाइन, 100% ऑनलाइन या बोथ 50-50। उसका जवाब आप सभी ने कुछ इस तरह से दिया है कि 23% लोगों ने कहा है कि 100% ऑफलाइन होनी चाहिए, 13% लोगों ने कहा है कि 100% ऑनलाइन होनी चाहिए और 64% लोगों ने कहा है कि बोथ 50-50 स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, हमारी 50% ऑनलाइन होनी चाहिए, 50% ऑफलाइन भी होनी चाहिए। तो इसका मतलब क्या हुआ, इंश्योरेंस इंडस्ट्री में लोगों को पता है, जितने भी you know creative लोग हैं, सक्सेसफुल लोग हैं इंश्योरेंस इंडस्ट्री में, हमारे उन सभी को पता है कि अगर हमें इस साल अच्छा recruitment करना है ना, तो हमें ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों स्ट्रैटेजीज का इस्तेमाल करना पड़ेगा और कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचना पड़ेगा, तब जाके अच्छा recruitment होगा।
तो I am sure कि ये चार पॉइंट्स जो आज मैंने आपके साथ शेयर किए हैं ये आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे होंगे। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि इस इंश्योरेंस इंडस्ट्री में पता है आज भी ऐसे कई सारे लोग हैं जिनको ये नहीं पता है कि अपने लोकल एरिया से भी वो किस तरह से प्रोडक्टिव और अच्छे एजेंट्स रिक्रूट कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आप उनके साथ शेयर करोगे तो I am sure कि इस नए साल में अब उनकी स्ट्रैटेजीज कैसी होनी चाहिए इसके बारे में उनको काफ़ी अच्छा आइडिया मिलेगा। और अगर आपको ऐसी ही कई सारी Mass Recruitment Activities के बारे में जानना है तो आप लॉग ऑन कीजिए Agents Recruitment .com पे, क्योंकि इस वेबसाइट पे हमने ऐसी ही कई सारी Mass Recruitment Activities को दो Video Training Material में कंपाइल किया हुआ है, जिनका नाम है Recruiting Agents Edition 1 और Recruiting Agents Edition 2। इन दोनों Video Training Material में जितनी भी Mass Recruitment Activities है, इन सारी Mass Recruitment Activities का अगर आपको एक साथ एक्सेस चाहिए तो हमने एक बंडल पैक क्रिएट किया हुआ है। इस बंडल पैक को एक्सेस लेते ही आपको Recruiting Agents Edition 1 और Recruiting Agents Edition 2 इन दोनों Video Training Material में जितनी भी Recruitment एक्टिविटीज है इन सारी Mass Recruitment Activities का एक साथ एक्सेस मिल जाएगा। इस बंडल पैक का या तो फिर इस Mass Recruitment Activities का एक्सेस लेने का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और हाँ, इसके साथ साथ मैंने रिसेंटली एक नई चीज़ भी शुरू की है। आप जैसे इस वीडियो के नीचे I am sure आपको दो डॉक्यूमेंट्स दिखाई दे रहे होंगे। ये जो डॉक्यूमेंट्स है ये स्पेसिफिकली Recruitment पे आधारित है। ऐसे कई सारे आइडियाज मेरे दिमाग में आते हैं, ऐसे कई सारे स्ट्रैटेजीज, प्रोसेसेस मेरे दिमाग में आते हैं, उसको मैं कई बार क्या करता हूं, ऐसे डॉक्यूमेंट्स में लिख लेता हूं। कई बार ये होता है कि ऐसे डॉक्यूमेंट्स जो है सिर्फ मेरे कंप्यूटर में पड़े रहते हैं, लेकिन अब मैं सोच रहा हूं कि इन डॉक्यूमेंट्स को भी क्यों ना मैं आपके साथ शेयर करूं। तो इन डॉक्यूमेंट्स को अगर आपको डाउनलोड करना है तो नीचे आप जो आइकन्स दिख रहे हो उस पर क्लिक कीजिए और वहां से आप इन डॉक्यूमेंट्स को डाउनलोड कर सकते हो। So question of the day, क्या आपने भी अपने नए साल की Recruitment स्ट्रैटेजी को ऑलरेडी बना लिया है या ये जो कुछ पॉइंट्स है इनको अपनी स्ट्रैटेजी में इंक्लूड करने वाले हो? अगर हाँ तो उसके बारे में मुझे नीचे प्लीज कमेंट्स में लिख के बताइएगा। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि एजेंट्स को रिक्रूट करने के ऐसे कई सारे यूनिक और प्रोडक्टिव तरीकों के बारे में हम बात करते हैं इस चैनल पे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।